Welcome to ExamQuizTak. आज के इस वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं Mobile Excel में Attendance sheet kaise banaye। इस वीडियो में 10 दिन का Attendance sheet बनाकर दिखाऊंगा, वो भी स्मार्ट तरीके से। यहाँ पे सीरियल नंबर को यहाँ पे फिल किया गया है, यहाँ पे नेम है, आप अपने अनुसार यहाँ पे फादर नेम भी डाल सकते हैं। ओके, और यहाँ पे आप एम्प्लॉय आईडी भी डाल सकते हैं। मान लीजिए एम्प्लॉय का बना रहे हैं तो, तो यहाँ पे मैं 10 दिन का यहाँ पे Attendance sheet बनाऊंगा। आप अपने अनुसार आप बना सकते हैं, एक महीने का फिर या फिर एक साल का बना सकते हैं। तो मैं इस वीडियो में 10 दिन का Attendance sheet बनाकर आपको दिखाऊंगा। तो देखिए यहाँ पे, यहाँ पे डेट को फिल किया गया एक एक दो हज़ार इक्कीस को। यहाँ पे फ्राइडे, फ्राइडे दिन है, एक एक दो हज़ार इक्कीस को फ्राइडे दिन है, वहाँ पे फ्राइडे को फिल किया गया है। इसी तरह से 1 तारीख से यहाँ पे 10 तारीख तक को फिल किया गया। ओके, 10 दिन तक Attendance sheet बनाना है। तो आपको यहाँ पे देखिएगा प्रेजेंट में यहाँ पे आपको 0 दिखाई दे रहा है सभी का डाटा। यहाँ पे एब्सेंट में 0 दिखाई दे रहा है। यहाँ पे संडे ऑफ मतलब दो दो दिखाई दे रहा है। यहाँ पे मतलब 1 से 10 तारीख के अंदर 2 संडे पड़ रहा है, तो यहाँ पे संडे, संडे को दो दो दिखाई दे रहा है। ओके, यहाँ पे तो चलिए हम लोग देखते हैं प्रेजेंट अमित को फिल करना है एक एक दो हज़ार इक्कीस को। तो यहाँ पे मान लीजिए प्रेजेंट हो गया, ठीक है। तो यहाँ पे देख लीजिए ऑटोमेटिक यहाँ पे प्रेजेंट को काउंट कर देगा। यहाँ पे देखिए प्रेजेंट, प्रेजेंट को ऑटोमेटिक काउंट कर दिया। ओके, आप देख लीजिए यहाँ पे, यहाँ पे मैं फिल कर दा, कर देता हूँ ये, तो ऑटोमेटिक देख लीजिए एक एब्सेंट यहाँ पे काउंट, काउंट कर देगा। देख लीजिए यहाँ पे एक एब्सेंट को काउंट कर लिया। इस तरह से यहाँ पे भी और डेटा को फिल कर देता हूँ। यहाँ पे पी, यहाँ पे पी, यहाँ पे पी और यहाँ पे ए। ओके, तो यहाँ पे देख लीजिएगा फिल करने के बाद यहाँ पे आप देख लीजिएगा, यहाँ पे देख लीजिए, यहाँ पे प्रेजेंट में यहाँ पे 2 आ गया, यहाँ पे एब्सेंट में यहाँ पे 0 अभी तक फिल नहीं किया गया है। फिर यहाँ पे प्रेजेंट में 1, फिर एब्सेंट में 1। ओके, तो इस तरह से हम लोग अपना Attendance sheet का जो ये काउंट करने का तरीका है पी और एब्सेंट को, तो ये किस बेस पे काउंट करता है और कौन सा फार्मूला का प्रयोग कर कर हम लोग इसको काउंट कराएंगे। ओके, तो चलिए यहाँ पे प्रेजेंट और एब्सेंट को काउंट करना है। ओके, प्रेजेंट और एब्सेंट को। ओके, तो प्रेजेंट और एब्सेंट को काउंट करने के लिए यहाँ पे प्रेजेंट वाले में हमको क्या करना होगा, यहाँ पे यहाँ पे डबल टैप कर कर इसके बाद आपको क्या करना होगा, इक्वल लगाना होगा। इसके बाद आपको क्या टाइप करना होगा, काउंट if. जब आप लोग काउंट if यहाँ पे टाइप करेंगे तो इस तरह से काउंट if पे क्लिक कर लेना है। ओके, इसके बाद आपको क्या करना होगा, रेंज देना होगा। तो रेंज देने के लिए आपको क्या करना होगा, यहाँ से आपका जो भी डेट है उस डेट को के नीचे वाले सेल को सेलेक्ट कर लेना है। आपको जितना तक आपने बनाया है, जिस डेट से जिस डेट तक आप बना रहे हैं Attendance sheet, उस डेट तक सेलेक्ट कर लीजिए। मान लीजिए मेरा जो है दस तारीख तक है, एक से दस तारीख तक, तो यहाँ पे मैं सेलेक्ट कर लिया। इसके बाद क्या करना है, यहाँ पे कॉमा लगा लेना है। इसके बाद आपको क्या करना है, डबल इन्वर्टेड कामा में आपको देखिए प्रेजेंट को पी से दर्शाना है। ओके, तो यहाँ पे पी टाइप करना होगा। यहाँ पे इसके बाद डबल इन्वर्टेड कामा को क्लोज कर लेना है। यहाँ पे जो राइट का आइकन दिखाई देना है इस पर क्लिक कर लेना है। यहाँ पे देख लीजिए, यहाँ पे प्रेजेंट का जीरो यहाँ पे दिखाई दे रहा है। इस तरह से आप लोग फार्मूला लगाएंगे प्रेजेंट के लिए। और इसके बाद इसको सिलेक्ट कर कर इसके बाद आपको क्या करना है, एक बार टैप कर लेना है। इसके बाद यहाँ पे फिल का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इस पर क्लिक कर लेना है। इसके बाद नीचे तक आपको ड्रैग कर लेना है, तो यहाँ पे जीरो जीरो आ जाएगा। क्यों जीरो जीरो आ रहा है, अभी हमने यहाँ पे प्रेजेंट प्रेजेंट नहीं किया है किसी भी एम्प्लॉय का, या फिर यहाँ पे जो भी नाम है उनका प्रेजेंट नहीं किया है। यहाँ पे पी टाइप कर देता हूँ तो यहाँ पे देख लीजिएगा काउंट कर देगा एक। यहाँ पे देखिए प्रेजेंट में एक काउंट कर लिया। इसी तरह आप लोग एब्सेंट के लिए भी फार्मूला लगाएंगे, इक्वल यहाँ पे आप टाइप करेंगे काउंट if, count if आप टाइप कर कर इसके बाद आपको रेंज देना है। उसी तरह आपको रेंज को सिलेक्ट कर लेना है, उस तरह कॉमा लगाना है। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे एब्सेंट के लिए ए से, तो आपको डबल इन्वर्टेड कामा में आपको क्या करना है, ए टाइप करना है। इसके बाद डबल इन्वर्टेड कामा को क्लोज कर कर यहाँ पे जो राइट का आइकन है इस पर क्लिक कर लेना है। यहाँ पे देख लीजिए, इसके बाद इसको क्लिक कर कर यहाँ पे आपको क्या करना है, फिल पे आपको क्या करना है, फिल पे क्लिक कर लेना है। इसके बाद नीचे तरह आपको ड्रैग कर लेना है।
ड्रैग कर लेंगे तो यहाँ पे जीरो जीरो आ जाएगा। इस तरह से इसमें भी संडे ऑफ में भी काउंट if का फार्मूला का प्रयोग कर कर आप इस तरह से निकाल सकते हैं। तो ये वीडियो कैसा लगा आप लोग ज़रूर कमेंट कर कर बताइएगा। यहाँ पे आपको दिखा देता हूँ और फिल कर कर यहाँ पे मैं टाइप करता हूँ ये, तो यहाँ पे देख लीजिएगा ये ये यहाँ पे देख लीजिएगा आ गया एब्सेंट का। यहाँ पे मैं टाइप कर देता हूँ यहाँ पे पी और यहाँ पे ए टाइप करता हूँ, यहाँ पे पी और यहाँ पे पी टाइप करता हूँ और यहाँ पे पी टाइप करता हूँ, यहाँ पे पी टाइप करता हूँ। इसके बाद देख लीजिएगा यहाँ पे ऑटोमेटिक काउंट कर रहा है, देख लीजिए यहाँ पे ऑटोमेटिक काउंट हो रहा है ना। तो इस तरह से आप लोग Attendance sheet बना सकते हैं।